सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। आज मैं आप लोगों के लिए जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। चैप्टर ट्वेल्व है हेरान्स फार्मूला, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है हमारा एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन नंबर टू। इस video में इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। आप बस video को अंत तक और ध्यान से देखिए, अगर हो सके तो इसको साथ में लिखते भी रहिए। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन में हमसे बोला है a triangular side walls of a flyover have been used for advertisements. The sides of the wall are 122 meters, 22 meters and 120 meters. The advertisement yield an earning of Rs 5000 per meter square per year. A company hired on its wall for 3 months. How much rent did it pay? है ना, देखो यहाँ पर बोला गया है कि एक flyover है, है ना, आप लोग, आप में से बहुत सारे लोगों ने flyover को देखा होगा। वो ट्रायंगुलर इन शेप है, उसकी जो वाल है वो कैसी है, ट्रायंगुलर इन शेप है, जिसकी लेंथ है एक की है 122 मीटर, एक की है 120 मीटर और एक की है 22 मीटर। इस प्रकार से उसकी क्या है, वॉल है जिसकी लेंथ है, ठीक है। अब हमें इसका बताना है कि इसको एडवर्टाइज कराना है, तो एडवर्टाइज कराने की कंडीशन क्या है कि भैया देखो हम एक साल का पाँच हजार रुपया एक मीटर स्क्वायर का लेंगे, तो उस केस में क्या होता है कि हम टोटल एरिया को देखेंगे, कैलकुलेट करेंगे और उसमें 5000 पर ईयर से मल्टीप्लाई कर देंगे। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन दिया गया है कि जो वो एडवर्टाइजमेंट कंपनी ले रही है वो सिर्फ और सिर्फ तीन महीने के लिए ले रही है, पूरे साल के लिए नहीं ले रही है। तो चलिए फिर देखते हैं इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर solution, let a triangular walls of side 122 meter, 22 meter and 120 meter. Then semi perimeter. देखिए अगर हमें ट्रायंगल का एरिया निकालना है तो सबसे पहले सेमी पेरीमीटर एस को कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो इसलिए हम सबसे पहले क्या कैलकुलेट करेंगे, सेमी पेरीमीटर। अब जो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है वो होता है S is equal to A plus B plus C by two. ये क्या होता है, A plus B plus C side होती हैं, ठीक है। ये जो उनकी लेंथ है ये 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 ट्रायंगुलर की साइड है। तो हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू है हमारे पास 122 मीटर, बी की वैल्यू है 22 मीटर और सी की वैल्यू है 120 मीटर अपान टू। इनको ऐड करके टू से डिवाइड कर देंगे तो देखिए zero plus two plus two four, Two plus two plus two six and one plus one two, divide by two. जब इसे टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा कितना, देखो टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर। तो जो सेमी पेरीमीटर एस आ गया उसकी वैल्यू आ गई 132 मीटर। तो आप एक बार इसको राइट कर लीजिए या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे इसको सॉल्व करेंगे। अभी के लिए मैं ये पूरा मिटा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ तक हमने सेमी पेरीमीटर फाइंड कर लिया था। अब हम एरिया का फार्मूला लगाएंगे बाय यूजिंग हेरान्स फार्मूला। देखिए हेरान्स फार्मूला होता क्या है, area A is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C. अब यहाँ पर वैल्यू पुट करेंगे तो देखिए एस की जो वैल्यू है वो हमारे पास है 132, 132 माइनस 122, 132 माइनस 120, 132 माइनस 22, ठीक है। अब हमने वैल्यू पुट कर लिया, अब सब्ट्रैक्शन कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा हमारे पास 132 और यहाँ पर जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 2 माइनस टू ज़ीरो, थ्री माइनस टू वन and one minus one zero. यहाँ पर जब सब्ट्रैक्शन करेंगे तो 2 minus zero become two, three minus two become one, one minus one become zero. यहाँ पर सब्ट्रैक्शन करेंगे तो 2 माइनस टू ज़ीरो, थ्री माइनस टू वन एंड, uh, वन में से जीरो माइनस करेंगे तो 110। अब ये तो हमारे पास फैक्टर हो गए, जब इनको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। इससे अच्छा हम दूसरा तरीका अपनाते हैं, इनके, इनके, इनके फैक्टर हम पहले फाइंड कर लेते हैं। तो जब हम 132 का फैक्टर फाइंड करने जाएंगे बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, तो 2 से डिवाइड करेंगे, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, इलेवन वन जा इलेवन। तो जहां पर 132 है वहां पर हम रखेंगे क्या, देखो जहां पर 132 है यहाँ पर रखेंगे इसके फैक्टर 2 इंटू टू इंटू थ्री इंटू इलेवन। इसी प्रकार से 10 को जब हम फैक्टराइज करेंगे तब देखो क्या आ जाएगा, जब हम 10 को फैक्टराइज करेंगे तो टू फाइव जा टेन और फाइव वन जा फाइव, तो 10 के प्लेस पर हम रख देंगे टू इंटू फाइव। फिर 12 को जब फैक्टराइज करेंगे तो 12 के प्लेस पर रख देंगे टू थ्री, अ, टू सिक्स जा ट्वेल्व और टू थ्री जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री। तो यहाँ पर आ जाएगा two into two into three. जब 110 को फैक्टराइज करेंगे तब क्या आएगा, 2 से डिवाइड करना शुरू करेंगे, टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव और इलेवन वन जा इलेवन। तो इसके प्लेस पे पुट कर देंगे two into five into eleven. अब एक बार अगर हमने ये कर लिया कि इसके फैक्टर सभी के फैक्टर को फाइंड कर करके यहाँ पर रख दिया, तो अब हम करेंगे क्या, अब हम इसके फैक्टर को ऑर्गेनाइज करेंगे। कैसे, देखो जो टू वाले फैक्टर्स हैं उनको एक साथ लिखो। तो अभी देखो one two three four five six, six time two आया है तो two into two, two into two, two into two. इसके बाद में एक देखो दो बार जो है थ्री आया है, एक यहाँ पर आया है और एक यहाँ पर आया है, तो थ्री इंटू थ्री। फिर दो बार फाइव आया है तो फाइव इंटू फाइव, और फिर दो बार इलेवन आया है। अब देखो मैंने ऐसा क्यों किया, जब हमें किसी भी नंबर का स्क्वायर रूट लेना होता है तो हम उसके पेयर्स को कैलकुलेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये अंडर रूट में आया है तो पेयर्स तो फाइंड करने ही पड़ेंगे। तो देखो एक पेयर यहाँ पे बन रहा है टू का, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ये थ्री का बन रहा है, ये फाइव का बन रहा है और ये इलेवन का बन रहा है। अब इनको कॉमन कर लेंगे, पेयर में से एक ही निकलेगा, तो इसका टू, फिर इसका टू, फिर इसका टू, फिर इसका थ्री, इसका फाइव और इसका इलेवन। अब इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो देखो कैसे करेंगे, देखो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, सॉरी ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी। आप जब ऐसे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वन ट्वेंटी मिलेगा। अब ये थोड़ा बड़ा हो रहा है तो एक बार इसको राइट कर लेंगे, है ना। इलेवन जीरो जा जीरो, इलेवन टू जा twenty two, two carry, eleven one जा इलेवन टू थर्टीन। तो ये हमारा आंसर कितना आ जाएगा एरिया, तो हमारा एरिया आ जाएगा one three two zero metre square, यानी कि एरिया आ जाएगा थर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी मीटर स्क्वायर। तो आप एक बार इसको राइट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपने इसको राइट डाउन कर लिया होगा। अब मैं इसे मिटा देता हूं। अब देखो हम अगला पॉइंट फाइंड करते हैं, वो है कास्ट। नाउ रेंट, है ना, कॉस्ट नहीं rent. Now rent for three month, कितने मंथ पे एडवर्टाइज पे लिया था, थ्री मंथ, ठीक है। तो देखो पहली बात तो अगर हम बात करें कॉस्ट फाइंड करना है तो इज इक्वल टू होता है एरिया इंटू रेट। क्या होता है, एरिया इंटू रेट। तो एरिया तो हमारे पास है देखो one three two zero metre square और जो रेंट है वो है फाइव थाउजेंड। लेकिन ध्यान रखना ये जो फाइव थाउजेंड है ये वन ईयर का है, कितने का है, वन ईयर का। लेकिन हमें तो कैलकुलेट करना है थ्री मंथ का। तो होता क्या है, वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होते हैं और जब हमें थ्री मंथ का कैलकुलेट करना है तो वहां पे रखेंगे हम थ्री अपान ट्वेल्व, यानी कि पार्ट अपान टोटल, है ना, टोटल मंथ। तो यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री अपान ट्वेल्व से ईयर के लिए फॉर थ्री मंथ। तो ये जो लिखा है, ये लिखा है कि थ्री मंथ ऑफ ट्वेल्व, है ना, three twelve out of twelve month. तो आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो देखो सबसे पहले तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, वन रिमेन हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, वन हंड्रेड टेन हो गया, one hundred ten into five thousand into three. अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो इलेवन फाइव जा fifty five, one two three four zero into three से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन कैरी, थ्री फाइव जा fifteen, one sixteen, one two three four zero. तो इतना हमारा आर एस क्या आ जाएगा, रेंट आ जाएगा तीन महीने के लिए। तो ये हमारा फाइनल आंसर होगा इस क्वेश्चन का। हम लास्ट में एक लाइन लिखेंगे, दस The company pay, does the company pay one six five one two three four zero R S. तो इतना पैसा जो है वो कंपनी उस वाल के लिए पे करेगी तीन मंथ में। तो उम्मीद करता हूं कि इस video में आपको कुछ समझ में आया होगा। अगर ये video आपको जरा भी हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास। हाँ, अपनी क्वेरीज भेजना ना भूलें, ठीक है।